Hello friends, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल t10study पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे पादप हार्मोन के बारे में। इससे पहले मैंने आप लोगों को control and co-ordination chapter का पहला पार्ट कराया था, जिसमें मैंने बताया था कि control एंड co-ordination क्या है, यानी नियंत्रण और समन्वय क्या है, ठीक है। और पादप में जो अनुवर्तनी गति होती है, या चाहे आप प्रकाश अनुवर्तनी गति की बात कर लें या फिर आप जलानुवर्तनी गति की बात कर लें, ठीक है, तो वो सारा चीज़ हमने करा रखा है, ठीक है। आज के क्लास में हम लोग जनरली डिस्कस करेंगे पादप हार्मोन के बारे में, या कह लें कि पादप में जो control एंड co-ordination होता है वो कैसे होता है। तो देखिए, पिछले क्लास में मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताया था कि जो control एंड co-ordination होता है, ठीक है, उसके लिए दो चीज़ जिम्मेदार है। एक तो आपका जिम्मेदार है तंत्रिका कोशिका, यदि आपने पिछला क्लास किया होगा तो आप लोगों को भली भांति याद होगा, ठीक है। एक जिम्मेदार होता है आपका तंत्रिका कोशिका और दूसरा क्या जिम्मेदार होता है, हार्मोन, ठीक है। ये दो ऐसे कंपोनेंट हैं हमारे शरीर का जिसके वजह से हम अपने शरीर जो है और शरीर में जितने भी ऑर्गन्स हैं उनके बीच में control एंड co-ordination जो होता है वह स्थापित कर पाते हैं, नियंत्रण और समन्वय जो होता है वो स्थापित कर पाते हैं। लेकिन बात आती है कि क्या सभी जीवों में इन्हीं दोनों के सहायता से होता है, तो इसका जवाब होगा नहीं। देखिए, जनरली क्या होता है कि जितने भी जंतु हैं, ठीक है, जंतु में आपका नर्व सेल भी पाए जाते हैं और हार्मोन्स भी पाए जाते हैं, ठीक है। तो जंतु में किस प्रकार का नियंत्रण और समन्वय होता है, तो जंतु में तंत्रिका कोशिका के माध्यम से भी होगा और हार्मोन के माध्यम से भी होगा। इसीलिए जंतु में क्या कहेंगे, तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय पाया जाएगा। और क्या पाया जाएगा, हार्मोन को आप रासायनिक नियंत्रण और समन्वय कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, रासायनिक नियंत्रण एवं समन्वय, ठीक है। चूँकि हमारे शरीर में जितने भी उपापचयी क्रियाएं होती है, ठीक है, और उनके संपादन के लिए जिस भी रसायन का स्राव होता है ग्रंथियों से, उन सभी रसायनों को हम लोग हार्मोन के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो तंत्रिका कोशिका के द्वारा हुआ तो तंत्रिकीय नियंत्रण एवं समन्वय, और हार्मोन के द्वारा हुआ तो रासायनिक नियंत्रण और समन्वय। चूँकि तंत्रिका कोशिका और हार्मोन्स जंतु में अवेलेबल होते हैं तो उसमें दोनों प्रकार के नियंत्रण और समन्वय होंगे। लेकिन प्लांट में क्या होता है कि नर्व सेल नहीं होता है, उसमें क्या होता है, उसमें सिर्फ और सिर्फ पाया जाता है रासायनिक। तो देखिए यहाँ पर क्या है, जितने भी एनिमल होते हैं, एनिमल में आपका दोनों चीज़ पाया जाएगा, नर्व सेल और हार्मोन्स, ठीक है। तो उसमें दोनों प्रकार के नियंत्रण और समन्वय होंगे, एक तो तंत्रिकीय नियंत्रण समन्वय और हार्मोन का या कह लें रासायनिक नियंत्रण और समन्वय। लेकिन प्लांट में आपका नर्व सेल नहीं होगा, क्या होगा, सिर्फ और सिर्फ हार्मोन या कह लें कि रसायन होता है, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ कौन सा नियंत्रण और समन्वय पाया जाएगा, रासायनिक नियंत्रण और समन्वय पाया जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। तो रासायनिक नियंत्रण और समन्वय जो होता है तो उसके लिए पादप में कौन-कौन से हार्मोन जिम्मेदार हैं? तो देखिए इसके लिए बेसिकली पांच हार्मोन जिम्मेदार होते हैं, जो कि मैंने यहाँ पर आप लोगों के सामने लिख रखा है, ठीक है। या ऐसे भी एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पौधे में मुख्यतः कितने प्रकार के हार्मोन्स पाए जाते हैं, तो याद रखिएगा पौधे में मुख्यतः पाँच प्रकार के हार्मोन्स पाए जाते हैं। देखिए आप लोगों के सामने है Auxin है, Gibberellin, Cytokinine, Abcisic Acid और Ethylene. ये पांच प्रकार के जनरली जो हार्मोन है वह पादप में विभिन्न प्रकार के जो क्रियाकलाप होते हैं उन सभी के संपादन में सहायता प्रदान करता है, ठीक है। तो आज हम लोग इसी हार्मोन के बारे में डिटेल से डिस्कस करेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हम बात कर लें Auxin के बारे में। Auxin क्या है? तो देखिए Auxin एक पादप हार्मोन है, ठीक है, जो कहाँ तो पौधे के शीर्ष भागों में स्रावित होता है, यानी शीर्ष भागों से स्रावित होता है। आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा टिश्यूज़, उसमें आप लोगों को बताया गया होगा कि पौधे की जो लंबाई बढ़ती है उसके लिए जिम्मेदार कौन सा ऊतक है। तो आप लोगों को बताया गया होगा कि उसके लिए जिम्मेदार होता है विभज्योति, विभज्योतक ऊतक। क्या होता है? विभज्योतक ऊतक, जिसमें भी तीन प्रकार के होते हैं और तीन में जो आपका फर्स्ट आता है शीर्षस्थ विभज्योतकी ऊतक, उसके माध्यम से क्या होता है, पौधे की लंबाई में वृद्धि होती है। तो शीर्षस्थ विभज्योतकी ऊतक कह लें या डायरेक्ट विभज्योतकी ऊतक कह लें, इनमें कौन से हार्मोन का स्राव होता है? तो इसमें होता है Auxin हार्मोन का स्राव। और इसी Auxin हार्मोन के स्राव होने के वजह से क्या होता है कि पौधे की जो शाखाएं होती है वह बनती है, जिसके कारण पौधे की लंबाई में वृद्धि होती है। तो इसका मतलब यह है कि Auxin आपका कहाँ सेक्रेट होगा? Auxin सेक्रेट होगा पौधे के शीर्ष भाग में, ठीक है। पौधा का जो शीर्ष भाग होता है जैसे कि तना, ठीक है, उन सभी में क्या होगा, ये सेक्रेट होगा। और ये क्या करता है, पौधे की जो लंबाई होती है उसमें क्या कराता है, वृद्धि कराता है, ठीक है। पौधे की लंबाई में वृद्धि कराएगा, कोशिका विभाजन में मदद करेगा, ठीक है। ये दोनों पॉइंट आप लोग कंप्लीट याद रखिएगा। अब बात कर लें कि Auxin का सबसे पहले खोज किसने किया था, तो याद रखिएगा एक डार्विन थे, अठारह सौ अस्सी ईस्वी में इन्होंने क्या किया था, Auxin का खोज किया था। देखिए डार्विन के बारे में आप लोगों को आगे भी पढ़ना है, डार्विनवाद, डार्विन का सिद्धांत, कि डार्विन ने कौन-कौन से सिद्धांत दिए थे, ठीक है। तो उन सभी चीज़ों के बारे में हम लोग अगले क्लास में डिस्कस कर लेंगे जब हम लोग पढ़ेंगे एवोल्यूशन chapter तब, ठीक है। अभी फ़िलहाल इतने याद रखिए कि Auxin का खोज किसने किया, डार्विन ने किया। कब किया? अठारह सौ अस्सी ईस्वी में किया। Auxin का निर्माण कहाँ होता है? तो पौधे के शीर्ष भाग में होता है। इसका काम क्या है? तो इसका काम है पौधे के कोशिका का विभाजन में सहायता करना और कोशिका के दीर्घन में यानी कि लंबाई में बढ़ाना, उसका सहायता करना, ठीक है। चलिए नंबर नेक्स्ट बात कर लेते हैं जिब्रेलिन्स। दूसरा हार्मोन क्या है? Gibberellin है। ये भी क्या होता है, जो आपका शीर्षस्थ विभज्योतकी ऊतक होता है, जो पौधे का शीर्ष भाग होता है उसके ठीक पीछे, ठीक पीछे ये स्रावित होने वाला हार्मोन है। और ये इसका काम है Auxin को Auxin का जो काम होता है उसमें ये मदद करता है, ठीक है। यानी हम ऐसे भी कह लें कि Auxin क्या करता है, कोशिका विभाजन एवं दीर्घन में क्या करता है, मदद करता है, कराता है। और Auxin का Gibberellin हेल्प करता है ताकि Auxin जो है ज़्यादा मात्रा में सेक्रेट हो और कोशिका के विभाजन और दीर्घन में सहायता करे, पौधे की लंबाई में वृद्धि करे। इसका एक और काम याद रख लेगी, रख लीजिएगा कि ये जो है फलों के वृहत आकार या फिर बीजों के निर्माण में भी मदद करता है। आप लोगों ने जनरली सुना होगा कि अक्सर जो हम लोग अभी या हमारे यहाँ जो खेती की जाती है तो देखा होगा कि जो आ, किसी भी चीज़ का खेती किया जाता है तो उसमें एक्सटर्नल केमिकल का यूज किया जाता है ताकि जो बड़े आकार के फल उससे प्राप्त हो सके। तो उसमें भी कौन से केमिकल का यूज़ किया जाता है, तो Gibberellin का ही यूज़ किया जाता है ताकि वृहत आकार के फल या फिर फूल प्राप्त किया जा सके, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये दोनों पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। एक चीज़ और याद रख लीजिएगा कि Gibberellin का जो खोज है उसने आ, किसने किया था, कुरोसावा ने किया था। कब किया था, 1928 ईस्वी में किया था। तो ये दोनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं आगे Cytokinine. Cytokinine काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यह जो है यह पौधे में जीर्णता को रोकने का काम करता है। अब जीर्णता क्या होता है, देखिए बेसिकली क्या होता है, अगर हम मनुष्य की बात कर लें तो 30 से 35 वर्ष की आयु के बाद बुढ़ापा आना स्टार्ट हो जाता है। यानी हमारे शरीर की जो कोशिकाएं होती है वह जो नॉर्मल वर्क करता है तो वह नॉर्मल वर्क नहीं कर पाता है 30 से 35 वर्ष की आयु के बाद, यानी कि बुढ़ापा आना स्टार्ट हो जाता है। तो पौधे में भी क्या होता है कि पौधे में यह जो Cytokinine है यह बुढ़ापा को रोकता है। तो बुढ़ापा को भाई रोकेगा कैसे? तो देखिए ये जो है Cytokinine पादप में एक प्रकार का आपने पढ़ा होगा, किसके बारे में, लवक के बारे में, प्लास्टिड के बारे में पढ़ा होगा, जिसमें आपका हरित लवक था। तो हरित लवक के निर्माण में जो क्या करता है, Cytokinine हेल्प करता है। ये जो Cytokinine है यह हरित लवक के निर्माण में हेल्प करता है, ठीक है, जिसके वजह से क्या होता है कि पौधे में जीर्णता नहीं आती है जल्दी, या कह लें कि पौधे में जीर्णता को रोकने वाला हार्मोन कौन है, Cytokinine है। और इसका खोज किसने किया था, मिलर ने किया था। कब किया था, तो 1955 ईस्वी में किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं Abcisic Acid. Abcisic Acid को ए बी ए भी कहा जाता है। Abcisic Acid को क्या कहा जाता है, ए बी ए भी कहा जाता है, यह भी याद रखिएगा। अब देखिए अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि Auxin जो है यह पौधे की लंबाई में वृद्धि कराएगा, ठीक है, कोशिका विभाजन कराएगा। Gibberellin क्या है, Auxin का मदद करेगा विभाजन में या कोशिका के विभाजन में या कोशिका के दीर्घन में। Cytokinine क्या करेगा कि हरित लवक के निर्माण में मदद करेगा ताकि जीर्णता ना आए। लेकिन आपका जो Abcisic Acid है, ए बी ए है, इसमें विलेन का काम करता है, ठीक है। विलेन कहने का मतलब क्या होता है कि ये जो है पौधे के विकास जो होता है उसको रोकता है, पौधे के विकास को क्या करता है, रोकता है। या डायरेक्ट हम ऐसे कह लें कि इसमें पौधे में जो हार्मोन्स पाए जाते हैं जो कि पौधे के शरीर का डेवलपमेंट कराता है, तो उसके प्रभाव को क्या कर देता है, उलट देता है, यानी उसके प्रभाव को ये कम कर देता है। कौन? तो Abcisic Acid. तो ये एक विलेन का काम करता है पौधे के शरीर में, जिसके वजह से क्या होता है कि पौधे में जल्दी जीर्णता आने लगता है, ठीक है। लेकिन जीर्णता को रोकने के लिए Cytokinine होता है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। अब इस सभी हार्मोन में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो है, जो एग्ज़ाम में मैक्सिमम टाइम पूछा जाता है, वो है आपका Ethylene हार्मोन। कौन सा? Ethylene. देखिए हार्मोन्स जो जनरली होते हैं, केमिकल्स जो जनरली होते हैं, वो लिक्विड फॉर्म में होते हैं। कौन से फॉर्म में होते हैं? लिक्विड फॉर्म में होते हैं। तो हमने अभी जो देखा ये चार hormone, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid, ठीक है, ये सारे आपका लिक्विड फॉर्म में थे, लेकिन आपका जो Ethylene है ये आपका गैसीय फॉर्म में होता है, ठीक है। कौन सी अवस्था में होता है? गैसीय अवस्था में होता है आपका, ठीक है। तो ये एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि कौन सा ऐसा पादप हार्मोन है जो कि गैसीय अवस्था में पाया जाता है। तो याद रखिएगा Ethylene एकमात्र ऐसा हार्मोन है जो कि गैस की अवस्था में पाया जाता है, ठीक है। और यह जो है इसका काम क्या है, तो इसका काम है फल को पकाना, ठीक है। जनरली जो पौधे में फल लगते हैं कुछ समय के बाद वह पक जाता है, खाने योग्य हो जाता है। तो वो जो फल जो पकता है तो उसके लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार है, तो उसके लिए जिम्मेदार है आपका Ethylene, ठीक है। और हम लोग जो कृत्रिम रूप से जिस केमिकल का यूज करते हैं, जिसको हम लोग बोलचाल की भाषा में कार्बेट बोलते हैं, वह दरअसल क्या होता है, एसिटिलीन होता है। क्या होता है वह? एसिटिलीन होता है। तो एसिटिलीन का यूज करके भी हम लोग क्या करते हैं, फलों को पकाते हैं। लेकिन पौधा में जो कृत्रिम रूप से स्रावित होने वाला हार्मोन है वह Ethylene है, और इसी के वजह से क्या होता है कि पौधे में फल पकता है। तो उम्मीद करते हैं कि ये पांचों हार्मोन के बारे में आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक बार हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात कर लें कि पादप में कितने प्रकार के हार्मोन पाए जाते हैं। तो पादप में पांच प्रकार के हार्मोन पाए जाते हैं, auxin, gibberellin, cytokinin, abscisic acid और Ethylene, ठीक है। अब देखिए Auxin का काम क्या है, पौधे की लंबाई में वृद्धि कराना, कोशिका विभाजन कराना, ठीक है। Gibberellin का काम क्या है, Auxin का मदद करना, किसमें, कोशिका के विभाजन में और कोशिका के वृद्धि में या पौधे की लंबाई में वृद्धि कराने में। Cytokinine का काम क्या है, Cytokinine क्या करता है, पौधे में बुढ़ापा को आने से रोकता है, जीर्णता को रोकता है, ठीक है। उसके बाद Abcisic Acid की बात करें तो Abcisic Acid क्या करता है, Auxin, Gibberellin और Cytokinine के प्रभाव को क्या कर देता है, उलट देता है, यानी कि इसका जो प्रभाव होता है इसके प्रभाव को कम करने का काम करता है। अक्सर आप लोगों ने देखा होगा कभी कभार जो खेतों में खरपतवार होते हैं उसको जलाने के लिए जो केमिकल का यूज किया जाता है उसमें Abcisic Acid का यूज किया जाता है ताकि खरपतवार नष्ट हो सके, ठीक है। उसके बाद Ethylene की अगर हम बात कर लें तो Ethylene एकमात्र ऐसा हार्मोन है जो गैसीय अवस्था में पाया जाता है और यह फल को पकाने में मदद करता है। तो ये रहा आप लोगों का padap harmon से रिलेटेड जितने भी चीज़ें थे वो सारा हमने कंप्लीट करा दिया। उम्मीद करते हैं कि ये सारा चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
अगले क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे क्या, अगले क्लास में हम ये देखिए पादप हार्मोन आप लोगों का कंप्लीट है। अब हम लोगों को आता है कि ह्यूमन में किस तरीके से control एंड co-ordination होता है, नियंत्रण और समन्वय होता है। तो मैंने जब स्टार्ट किया था वीडियो उसी समय मैंने कहा था कि जो जंतु या मानव की बात कर लें तो उसमें तंत्रिकीय और रासायनिक दोनों नियंत्रण और समन्वय पाया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ लेंगे तंत्रिकीय नियंत्रण, उसके बाद हम लोग पढ़ लेंगे रासायनिक नियंत्रण, ठीक है। तो वो सारा चीज़ हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।